बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि भैया कोई भी गृह विज्ञान की वीडियो लेकर ही नहीं आ रहा है, आप प्लीज गृह विज्ञान की वीडियो बना दो। आखिरकार इतने सारे कमेंट के बाद मैं ला चुका हूं 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए गृह विज्ञान का बिल्कुल ही पेपर कक्षा 10 के लिए। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर है। इस वीडियो को अगर आप देख कर जाते हो तो बहुत अच्छे नंबर लेकर आओगे अपने गृह विज्ञान के पेपर में। चलो यहाँ से हम जल्दी से अब एक एक क्वेश्चन बताना शुरू करते हैं। यहाँ से देखो, सबसे पहले जैसे निर्देश में है, निर्देश में क्या है, प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट है परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। उसके बाद <clears throat> फिर आता है खंड आ में प्रश्न बहुविकल्पी है। खंड आ में बहुविकल्पी प्रश्न है जिसमें चार उत्तर विकल्प दिए गए हैं, चार उत्तर दिए गए हैं जिसमें सही उत्तर चुन करना है। फिर खंड बा में वर्णनात्मक प्रश्न है, आपको पता होगा। फिर देखो यहाँ पर क्या है, आवश्यकता अनुसार अपने उत्तरों की पुष्टि स्वच्छ एवं नामांकित चित्रों द्वारा करनी है। फिर तीसरा नंबर है, प्रत्येक खंड के सभी प्रश्न एक साथ करना अनिवार्य है। प्रत्येक खंड नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए। देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि जो प्रत्येक खंड है सभी खंड नए पेज से करना। बहुत सारे क्या बच्चे करते हैं कि वो उसी पेज पर सब लिखते चले जाते हैं, नहीं ये नहीं करना, और सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। तो चलो अब बढ़ते हैं हम आगे, आगे बढ़ेंगे यहाँ पर। तो पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर मैं सॉल्व तो करवा नहीं पाऊंगा क्योंकि मुझे सॉल्व इसका क्वेश्चन का नहीं पता, ठीक। बाकी मैं क्वेश्चन आप लोगों को बता देता हूँ। खंड का में है वस्तुनिष्ठ प्रश्न 20 नंबर के, जो बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला नंबर क्वेश्चन है स्ट्रेचर का प्रयोग कब किया जाता है। फिर दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि बचत की आवश्यकता है। फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लो आप लोग क्वेश्चन देखते चलो, मैं क्वेश्चन बता रहा हूं क्योंकि इसके आंसर तो भाई मुझे भी नहीं पता है। तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है, सर्वोत्तम आदर्श पारिवारिक बजट किसे माना जाता है। इतने सारे कमेंट आ रहे थे तो मैं सोचा कि क्यों ना एक बना दूं वीडियो आप सभी के लिए, ताकि आप सभी भी अच्छे से अपनी स्टडी को जारी रख पाओ। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि आवश्यकता अनुसार जल ग्रहण करने से शरीर का तापमान क्या होता है, इसमें से बताना है। फिर पांचवा नंबर क्वेश्चन है, पांचवा नंबर है कि एक ग्राम में होते हैं, एक ग्राम में क्या होते हैं ये बताना है। फिर छठवां नंबर क्वेश्चन है एच टू ओ का तात्पर्य है। एच टू ओ तो आपको पता है, सबको पता है, पानी है, ये तो पता है। उसके बाद है लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है, ये सातवां नंबर है। फिर आठवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बहुविकल्पी के बाद आएगा वस्तुनिष्ठ, जो आपका वो वर्णात्मक प्रश्न है वो प्रश्न आएंगे, उसको देखना। अभी आठवां नंबर क्वेश्चन है कि अशुद्ध जल से रोग होता है, अशुद्ध जल से कैसा रोग होता है, ये देखो इसमें से दिए गए हैं, इसमें से किसी एक पर टिक लगाना है। अब बढ़ते हैं इसके बाद आगे नौवां नंबर जो क्वेश्चन है वो है अंतरराष्ट्रीय योग दिवस, ठीक। अंतरराष्ट्रीय योग दिवस किस दिन मनाया जाता है, अंतरराष्ट्रीय योग दिवस किस दिन मनाया जाता है, ये लिखना है। फिर हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन देखो, दसवां नंबर क्वेश्चन क्या है, दसवां नंबर है विश्व शौचालय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। फिर है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है मक्खी द्वारा फैलता है, मक्खी द्वारा कौन सा रोग फैलता है, इसमें से बताना है।
और फिर बारहवां नंबर जो क्वेश्चन है वो है कि घर में सिलाई करने से बचत होती है, घर में सिलाई करने से किसकी बचत होती है, ये बताना है। फिर आता है तेरह नंबर क्वेश्चन कि यदि अस्थि एक से अधिक स्थान पर टूटती है तो अस्थि भंजन कहलाता है। अस्थि मतलब होती है हड्डियां, ठीक है, अस्थि मतलब हड्डियां, बोन्स। अब आता है चौथा नंबर क्वेश्चन पर, आधुनिक प्रकार का इंजन है, इनमें से आधुनिक प्रकार का इंजन कौन सा होगा। अब आगे बढ़ते हैं पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इन सब क्वेश्चन पर। चलो ये जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है ये क्या है, यह है सब्जियों को धोना चाहिए, सब्जियों को धोना चाहिए, कैसे धोना चाहिए ये बताना है। फिर है सोलह नंबर क्वेश्चन की ऊर्जा का प्रमुख साधन है, ऊर्जा का प्रमुख साधन कौन सा होगा, इनमें से दिए गए ऑप्शन में से बताओ ऊर्जा का प्रमुख साधन कौन सा होगा। फिर है सत्रह नंबर क्वेश्चन, देखो सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है, वो है पीतल के फूलदान की सफाई किसके द्वारा की जाती है। जो पीतल का फूलदान होता है इसकी सफाई किसके द्वारा की जाती है। फिर आता है अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह नंबर क्वेश्चन है कि सजावट से पूर्व आवश्यक है, सजावट से पूर्व क्या चीज आवश्यक है, अगर आपको कुछ चीज सजाना है तो उससे पहले क्या चीज आवश्यक है, क्या करना, तो ये बताओ। फिर आते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर, देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या है, उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है कि कृत्रिम विधि से सांस कब दिलाई जाती, कृत्रिम विधि से सांस कब दिलाई जाती है, जल में डूबने पर, फांसी लगाने पर, दम घुटने पर, तीन अवस्थाओं में। चलो आगे बढ़ते हैं, बीसवां नंबर जो क्वेश्चन है वो ये है कि बर्फ की टोपी का प्रयोग किया जाता है, बर्फ की टोपी का प्रयोग कब किया जाता है ये बताना है। अब देखो ये तो हो गए बीस नंबर के, ट्वेंटी मार्क के ऑब्जेक्टिव मतलब M C Q multiple choice questions, जिसमें से सिर्फ टिक लगाना रहेगा, ओ एम आर सीट आएगी और ओ एम आर सीट मैं बताया हुआ हूं भरना, तो उसको भी जाकर देख सकते हो। अच्छा अगर आप लोग को जैसे इंग्लिश है, ठीक, इंग्लिश है और हिंदी है, साइंस है और मैथ, इन सब में अगर आप पास होना चाहते हो और अगर अभी तक कुछ नहीं पढ़े हो तो चैनल पे बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक हैं, तो उन ट्रिक को देखकर आप समझ सकते हो और अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हो। ठीक, चलो तो हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा और कौन सा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो देखो यहाँ पर आता है खंड खा आ जाता है, खंड खा ये है वर्णनात्मक प्रश्न जो कि आएगा पचास नंबर के लिए। अब इसमें सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न मतलब सबसे छोटे जो भी प्रश्न हैं ये हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न। तो देखो इसमें क्या है, निर्देश, निर्देश दिया गया है कि प्रश्न संख्या 21 से लेकर 26 तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। 21 से 26 तक क्या है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक, अब इसके बाद देखते हैं आगे, इसके उत्तर अधिकतम 25 शब्दों के अंतर्गत लिखिए। इनके उत्तर क्या है, 25 शब्दों के अंतर्गत लिखने हैं इनके उत्तर। अब चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सबसे पहला वाला है कि मतलब 21 नंबर, एक अच्छे बजट की दो विशेषताएं लिखिए। एक अच्छे बजट की कौन सी विशेषताएं होती हैं यह लिखना है। फिर बढ़ेंगे आगे, तो देखो आगे हमारा क्वेश्चन है, अच्छा इसके बाद तो शायद ये नहीं, यहाँ तक है। बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस नंबर क्वेश्चन है, वाहन चेक किसे कहते हैं, इसके लाभ बताइए। फिर तेईस नंबर क्वेश्चन है, जल को शुद्ध करने के दो आधुनिक उपकरणों के बारे में लिखिए। जल को शुद्ध करना है तो उसको शुद्ध करने के लिए दो आधुनिक उपकरणों के बारे में लिखने पड़ेंगे। फिर आता है इसके बाद, इसके बाद है चौबीस नंबर क्वेश्चन जो कि है किन्हीं चार संक्रामक रोगों के नाम बताइए। किन्हीं चार संक्रामक रोगों के नाम बताने हैं। फिर है पच्चीस नंबर क्वेश्चन जो कि है शरीर के लिए भोजन क्यों आवश्यक है। शरीर के लिए भोजन क्यों आवश्यक है, आखिर शरीर के लिए भोजन क्यों आवश्यक है, तो ये है। अब इसके बाद बढ़ते हैं आगे, ठीक। इसके बाद आगे हमारा छब्बीस नंबर क्वेश्चन, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है किस प्रकार अस्थि भंग में रोगी को बर्फ चूसने के लिए दी जाती है। किस प्रकार अस्थि भंग में रोगी को बर्फ चूसने के लिए दी जाती है, ये बताना है। फिर देखो इसके बाद, इसके बाद देखते हैं आगे, आगे हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न पर आ जाते हैं। चलो ये देखो लघु उत्तरीय प्रश्न जो है, लघु उत्तरीय प्रश्न मतलब short answer type question, short answer type question, ठीक, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। अब देखो निर्देश देखते हैं, प्रश्न संख्या 21 से लेकर 31 तक लघु उत्तरीय प्रश्न है और इनके उत्तर अधिकतम 50 शब्दों के अंतर्गत लिखने हैं। अब यहां से देखते हैं 27 नंबर क्वेश्चन, 27 नंबर जो क्वेश्चन है, रेशमी वस्त्रों को धुलाई की विधि लिखिए। रेशमी वस्त्रों को धुलाई की विधि लिखनी है। फिर 28 नंबर क्वेश्चन है, गृह गणित का ज्ञान होना गृहिणी के लिए क्यों आवश्यक है। गृह गणित का ज्ञान होना गृहिणी के लिए क्यों आवश्यक है, ये लिखना है। फिर है उनतीस नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में अस्थियों की बनावट का वर्णन कीजिए। मानव शरीर में अस्थियों की बनावट, जो इंसानी शरीर होता है ऐसे, वैसे फिलहाल इतना ऐसे तो नहीं होता है, लेकिन हाँ ऐसे रहता है ना शेप में, तो इसमें जो हड्डियों जो बनावट होती है इनका वर्णन करना है। फिर तीसवा नंबर क्वेश्चन है, भोजन पकाने से पहले, पकाते समय और परोसते समय किस प्रकार को स्वच्छता रखनी जरूरी है और क्यों रखनी। उसके बाद इकतीस नंबर क्वेश्चन, प्राकृतिक और कृत्रिम श्वसन क्रिया में क्या अंतर है। प्राकृतिक श्वसन क्रिया और कृत्रिम श्वसन क्रिया में क्या अंतर है। अब इसी के बाद आता है हमारा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ जाता है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मतलब बड़े बड़े क्वेश्चन जिसको आपको हंड्रेड वर्ड्स में लिखना है, सौ शब्दों में हंड्रेड वर्ड में लिखना है। इसका बत्तीस नंबर क्वेश्चन में पारिवारिक बजट का क्या महत्व है, इससे परिवार को होने वाले लाभों को भी वर्णन करना है, या अगर आपको ये नहीं आता तो अथवा वाला कर सकती हो। ये है मियादी बुखार या टाइफाइड नामक रोगों के कारणों, लक्षणों, उपचार एवं बचने के उपाय का वर्णन कीजिए।
फिर ऐसे तैंतीस नंबर क्वेश्चन जो कि है, पर्यावरण प्रदूषण से आप क्या समझती हैं और पर्यावरण प्रदूषण के सामान्य कारणों का उल्लेख कीजिए तथा उसे नियंत्रित करने के उपाय भी बताइए। अब देखो ये क्वेश्चन तो वैसे काफी इजी है, नहीं आता तो अथवा भी दिया है कि तपेदिक नामक रोग के फैलने के कारणों, लक्षणों तथा उपचार एवं बचाव के उपायों का वर्णन करना है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन। फिर देखो चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि हस्त आसन क्या है, हस्त आसन द्वारा घायल व्यक्ति के स्थानांतरण की विधियों का वर्णन करना है। अब इसके बाद अथवा में करके है, अस्थियों में अचल संधि से क्या समझते हैं आप, अस्थियों में आप अचल संधि से आखिर क्या समझते हैं, ये है। तो भाई बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है सारे क्वेश्चन, जितने मैंने आपको क्वेश्चन बताए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। अगर कहीं भी आपको डाउट है तो देखो मेरी इंस्टाग्राम आईडी जो कि मैं बता रहा हूँ Piyush Maurya एक हज़ार एक, आप यहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हो। अगर कहीं भी कुछ भी आपको डाउट है, कहीं कुछ भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, किसी भी सब्जेक्ट में अगर नहीं समझ में आ रहा है। बाकी जो हमारा एप्लीकेशन है इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में, यहाँ पर अपने पूरे एग्जाम की तैयारी अच्छे तरीके से आप लोग कर सकते हो Mobile Par School ऐप पर। तो बस दोस्तों फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, अब मिलेंगे हम आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।